कि वेल्कॉम टुपी फिनल्शे यूटूब चैनल प्रेडर्स आज का हमारा टॉपिक है कि सेक्टर्स करने जो सेक्टर्स हैं डिफरेंट टाइप्स के एटीन हम लोग ने सेक्टर्स को एक लाइनप किया हुआ है कि उसको डिसक्रस करेंगे कि एक्जैक्ली अभी सेक्टर्स क के उपर है व्यू जो रहेंगे टेक्निकल एनलिस के बहाफ पर यह और व्यू जो रहेंगे मेरा जो व्यू आपको शेयर करने का मेरा मकसद है वह है आपको सुरुप और सुरुप मेरे अपना व्यू बताना एक नॉलेज और इन्फरमेशन प्रोवाइट करना ओके और जो स्ट्राइजी के ओपर रहेंगे तो विजाओ बेस्टिंग टाइम लेट्स बिगें अजका हमारा पहले जो सेक्टर है वो है निफ्टी ऑटो अगर आप यहां पर देखेंगे तो काफी कंसोलिडेशन हुआ है कुछ ज्यादा एक्शन दिख नहीं रहा है इसमें थोड़ा बहुत सेलेबल प्रेशर दिख रहे हैं आपड़ बट एट प्रेसंट रेंज जो है इसकी नेरो होते जा रही है देखिए दिख रहा आपको र नेरो रेंज हो रहा है यह तो अच्छे से ब्रेक आउट होगा या तो ब्रेकडाउन होगा ब्रेकडाउन होने की कोशिच यह अफते में हुई गई है यहां पर जैसे कि यहां पर आप बॉल्यूम में देख सकते हो बट हुआ नहीं है अगर ब्रेकडाउन होता है तो निफ आपको सुर्फ यह जान लखने है आपको पैटर्न अगर आपको पैटर्न अगर आपका कुछ होल्डिंग आपका जो आपको थोड़ा सा उस वे में आपको देखने है कि अब भी जो है करन्ली जो है consolidation zone में है, okay so, ये range और ये range ये दोनों चीज आपको देखने है, okay next पे आते हैं हमारा आज का जो है, nifty commodity nifty commodities currently breakout हुआ है nifty commodities में आज के दिन पे, okay and weekly chart पे भी देख सकते हैं कि ये काफी strong candle बनी है याँ पर so, I am expecting nifty commodity to this level in case अगर breakout fail होता है so, this will be our level traders, ये पूरा आपको chart discuss करने के बाद मैंने pattern ये भी बनाया हुआ है कि आपको क्या देखना है, क्या नहीं देखना है, आपको एक screen shot चाहिए तो आप भी ले सकते हो, but at the end of, जो वीडियो end होगा, तो आप वीडियो तक बने रही है तो आपके साथ में पूरा शेर करने वाला हो, आप इसका snapshot भी ले सकते हो, और आपके future reference के लिए आप ये दे सकते हो इसमें एक दूसा important चीज ये है अगर ये breakout होता है, तो that means ये जो double bottom यहाँ पर बना होँआ, ये भी confirm होता है यहाँ पर, अगर आपर आप दियान से दिखेंगे, this is a double bottom, ओके आते हैं, next, nifty consumption, nifty consumption ने बहुत interesting pattern बना है, ये कुछ चैनल बनाया है, अगर जैसे के आप दे सकते हो, कुछ इस तरीकी का चैनल है यहाँ आपर, ओके, and currently ये जो है support है, ये level जो है, support बार लेवल है, अगर इनके ये breakdown होता है, तो first target will be this, okay, अगर पलट के breakout करता है, तो अगर यहाँ से गूमता है, तो first resistance will be this, this will be a major resistance, okay, अच्छे से perform कर रहा है, but at present थोड़ा compression में है, तो मैं expect करो, थोड़ा dip down होगा, और ये level को हम test करेंगे, एक बार nifty consumption में, तो जिनके पास भी इसके particular, कुछ इनके अंदर पर stocks हैं, अगर है, तो ज़रा एक बार देख लीजिए, okay, इसमें आपको ये भी चीज़ आपको एक clarify कर दूँ कि particular जैसे कि मान की जैसे, अब मैं आपको बोलूँगा कि मैं यहां पर bearish लग रहा है, और कुछ निफ्टी consumption का आपके पास कुछ stock है particular, तो आपको ये गबनाने की ज़रूरत नहीं कि particular वो stock में fall आएगा, okay, हो सकता है कि उसके relative 2-4 stocks जो है, वो गिरें और वो आपका जो वाला stock है, वो strong रहें, तो बट ये मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको एक overall market का outlook मिलना चाहिए कि at present sectors जो है, जैसे sectors perform करेंगे, उसे साब से market overall perform करेगा, right, तो आपको एक brief view देने के इसाब से मैं ये video create कर रहा हूँ, all right, next जो है हमाने nifty cpse, nifty cpse यहांपर, it's a breakout, okay, it's a breakout, and with volume confirmation, so I am expecting, ये zone आना चाहिए, first ये test होना चाहिए, in case अगा fall down होता है, so this is our support, ये zone हमाना support है, okay, next आतने nifty energy, nifty energy ने traders यहां पर हम जैसे की देख सकते हैं, बड़ा resistance है, यहां से fall down आया था यहां से, यहां से fall down, और यहां पर भी कुछ similarly हम देख रहे हैं, और यह जो पूरा move है, काफी sharp move है, तो मैं यह expect कर रहा हूँ, पहले यहां पर देखिए, हम double bottom बनाया है, CPSC ने, okay, this is a double bottom button, और यहां पर मैं भी expect कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत sideways, sideways के बाद decision होगा, कि fall down होना है, या breakout होना है, breakout होना है, तो उसके अलग levels होगे, fall down होगा, तो यह first, यह resistance, यह काफी अच्छा support है, अकर यह breakout होता है, breakout होता है, तो यह level है, okay, at present, मुझे यह stock में कुछ ज़्यादा, यह CPACC, energy sector में, मुझे कुछ ज़्यादा, नहीं दिख रहा है, कि अब जाएगा, डाउन जाएगा, मुझे थोड़ा बहुत, consolidation zone में लग रहा है, as per the charts, next आते हैं, Nifty Financial Services, Nifty Financial Services ने, recently, एक दिन पहले ही, breakout दिया हुआ है, okay, and I am expecting, to continue in rally, it's nearby resistance, यह जो level है, financial service का, nearby resistance के एसाब से ही है, so maximum, I am expecting, अग कुछ अच्छा bull run आता है, यह level मैं expect कर रहा हूँ, उसके बाद, थोड़ा बहुत तंसॉल रिडिशन है, होना चाहिए, क्योंकि यह जो move है, काफी अच्छा move है, और कुछ बड़ी गिरावर्ट दिख नहीं रही है, छोटी छोटी गिरावर्ट दिख रही है है, so यह level के आसपास ही, कुछ consolidation या थोड़ी reversal signal, लगता है मज़े आने का, क्योंकि यह breakout हुआ है, lifetime breakout है, तो थोड़ा बहुत अब जाके, free level टेस्ट ज़रूरी होना चाहिए, और healthy up move, so जिनके पास भी इनके कुछ stocks है, तो be cautious, maybe वो resistance के करीब हो या क्या, जरह एक बार देख लीजेगा उसको, next है nifty FMCG, काफी अच्छा bull run, again at lifetime high, and on daily chart, gap up होने के बाद, ये last two-three days से ये, consolidate कर रहा है, तो इसका दो मतलब बनता है, एक जो अब जो है, टाइम आ चुका है कि कुछ profit booking का, या sellers कुछ plan करें profit booking का, या तो, ये कुछ trap हो सकता है, bull trap बोलते हैं इसको, अगर bull trap होगा, तो यहां से और उपर जाने की तयारी जा सकती है, अगर उपर जाने की तयारी है इसकी, तो we can expect, at least ये confident level रहेगा ये, अगर नहीं जाता है, return नीचे आता है, तो this will be a good support, ये level, ओके, next is nifty infra, और weekly charts, nifty infra ने काफ़ी अच्छा breakout दिया हुआ है, ओके, बट और daily chart, after breakout, यहां पर थोड़ा सा stop आया है, तो मैं ये level को जरूर एक बार देखुँगा, अगर यहां पर इसके ऊपर, confidently closing देता है, then we can expect, this level in nifty infra, अगर वो बाउंस बैक करके return आता है, तो ये काफ़ी अच्छा भी level है इसका, as a support का, as of now, और as per the move, ये काफ़ी अच्छा breakout हुआ है, I am expecting this zone, okay, next is nifty IT, traders nifty IT ने काफ़ी इंटर्स्टिंग पैटन बनाया है, आया है, see this is channel, so I am expecting और यहां पर breakdown भी हुआ है, so I am expecting this level, so as per my view, and this is our selling pressure, volume बढ़ते भी जा रहा है, ये कन्फर्म कर रहा है कि थोड़ा बाथ, ये लेवल तक हम देख सकते हैं, then again a bounce back, इनके तक बाउंस बैक नहीं होता है, तो we can expect nifty IT at this level, okay, bounce back होता है, so this will be a good number of resistance, क्योंकि यहां पर काफी consolidated हुआ है, और इसके बाद final down decision आया है, कि breakdown ओना है इसको, okay, so ये level जान जिजे का, उपर के levels है और ये नीचे के levels है, nifty media, downtrend, and this is our breakdown, okay, this is our breakdown with volume confirmation, so I am bearish in nifty media, and इनका next support जो मुझे दिख रहा है, around this zone, around this zone, okay, breakdown होदा है, so, confirm है a breakdown है, अगर होदा है, continue to fall, so we can expect this level will be a good support for nifty media, okay, next is nifty metal, nifty metal, हिंडाल को, VEDL, ये सब जो stock है, nifty metal के अंदर आते हैं, this is register number one, two, three, okay, so I am expecting a bearish, particular मैं हिंडाल को, या VEDL को bearish नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक sector की एनलाईज करके, मैं आपको यी guide कर रहा हूँ, okay, so this is register number one, this is register number two, and this is register number three, and we can see over here, selling pressure, so I am expecting a downtrend over here, in case अगर गूम के, breakout देपता है, so this will be good resistance for it, and अगर breakdown देपता है, तो ये करन जो है, support है, okay, Nifty MNC, Nifty MNC traders, जैसे के हम देख सकते हैं आपर, range काफी narrow कर दिया है, last, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, approximately 15 to 20 weeks से हम देख रहे हैं यहां पर, range नेरो कर दिया है, narrow range देखिया, ये range, sorry, this is range, तो range जैसे ही narrow हो जाती है, इधर या तो ब्रेक आउट देगा, या ब्रेक देगा, ब्रेक देगा, तो ये level है, अगर ब्रेक आउट देथा, तो ये level to watch है, this is the level to watch, for resistance and this is for good support, next is Nifty Pharma, तो ये निफ्टी फार्मा भी एक चैनल में ही ट्रेड हो रहा है, Nifty Pharma सेकर पूरा, okay, this is the channel, and I am expecting either this or sideways, bullish मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, क्योंकि as per the charts, ये काफी अच्छा bull run आया था, उसके बाद consolidation, then it has started the downtrend again, so I am expecting either a sideways or a bearish thing in Pharma, I am not bullish in Pharma right now, okay, in case, अगर याँ से ब्रेक आटा है, so this will be a good resistance for Nifty Pharma, again this, so resistance काफी है, and ये ये विल भी अगर नीचे आता है, so this zone will be a good support for Nifty Pharma as per the pattern, Nifty private sector bank, private banks, on the verge of about to break out a lifetime high, okay, lifetime high, candle bhi is की काफी अच्छी है, strong candle लग रही है, and in case break out देरता है ये, Nifty private banks, break out देते हैं, तो we can expect, this level, this level, and this level, three levels, okay, and जिसे आप सी, candle strong बना रही है, so I am hoping ये ब्रेकाउट दे सकता है, okay, in case अगर ब्रेकाउट नहीं देता है, so, support will be this, second support will be this, alright, so next is Nifty Pharma, near to resistance, one, two, and this can be third one, and at present, it's in channel, consolidation channel, now bigger highs, now bigger lows, so, so, जो channel side, इनके रहीं ब्रेकाउट देता है, यहां से, so, we can see a sharp good, for, sharp run, till over here, ठीक है, ये level है, और in case, नीचे आता है, तो, ये level मुझे लग रहीं, एक strong support, अभी इसका बन चुका है, अभी ये level पे, next is, Nifty PSU, Nifty PSU, is a breakout, ठीक है, this is a breakout, this is a volume formation, अगर ब्रेकाउट देता है, अच्छे से सस्टेंड होता है, तो, we can expect, at least this level, फर्स्ट आर्गेट विल बी दिस, सेकंड आर्गेट विल बी दिस, और थर्द आर्गेट विल बी दिरेक्ली दिस, in case, breakout, सेल होता है, sideways होता है, आर्गेट आर्गेट रगेट विल दिस आर्गेट आर्गेट विल दिस, पर दिस, पर रिल जऔर ऑफो, अदेटर, चरगेट पर दिस, और पर अबता ही दिस, तो, आल आट्य पर सेलिय कनल की आर्गेट So I am hoping a breakout over here, okay, about to breakout, after breakout we can see first level will be this, second level will be this, in case breakdown of that, so this can be a good support for nifty reality. So our last sector is nifty service sector, nifty service sector is at lifetime high, okay, so lifetime high out there though, we have to use the Fibonacci level, I am expecting this level will be good enough for nifty service sector, okay, so at present, currently we can see, this is a sharp move, after consolidation, it is a sharp move okay, so this can be level for, you know, good resistance, consolidation then we can see a downfall over here, in case continuity, upside, so second resistance will be this, resistance, target whatever you can say, okay, these are the levels. So finally, this is the main thing, nifty auto I am looking forward to narrow range, nifty commodity, jo mije lag ra hai about to breakout hai, nifty consumption channel bearish, channel formation hai and bearish outlook hai, nifty CPAC about to breakout, nifty energy is a sideways as of now, nifty financial service is a bullish, nifty FMCG will be a sideways, nifty infra, I am looking forward to bullish breakout, nifty IT bearish hai, channel formation hai, nifty media bearish hai, nifty metal bearish, nifty FMC, MNC sideways, nifty pharma sideways, nifty private bank bullish, nifty PAC sideways, nifty PSU bullish breakout, bullish hai and breakout diya hai, nifty reality about to breakout lag ra hai hai, nifty service will be a bullish, so alright traders, this is it, I am ending over here video, if you like our video, then do subscribe to our channel and do share this video with your fellow traders, unko bhi kaam asakti hai cheez, aur aapke jo bhi investment hai, so aap yeh video ko dekhke urse saapse, aap eek achha decision le sakte ho, aapka final decision will be yours, this is my views and suggestion only for informational purpose only, thank you very much. To be continued...